Hello friends, this is Chetan. आज 4 जुलाई 2024 है और आज के दिन अमेरिका अपना independence day यानी स्वतंत्रता दिवस मनाता है। भारत की ही तरह आप देखोगे कि अमेरिका में परेड होती है, लोग सेलिब्रेट करते हैं, ऑफिस हो, स्कूल हो या फिर स्टॉक मार्केट, इन सभी की छुट्टी रहती है। इस दिन अमेरिका के लोग लाल, नीले, सफ़ेद कपड़े पहनते हैं ताकि अमेरिका के इतिहास, उनकी संस्कृति, उनकी परंपरा, उनकी विरासत को लोग फिर से याद कर पाएं। सन 1775 में यहाँ के लोगों ने किंग जॉर्ज के तहत ब्रिटिश शासन के खिलाफ अपना संघर्ष शुरू किया था। ये संघर्ष भारत की ही तरह स्थानीय स्वशासन और अंग्रेजों की दमनकारी नीतियों के खिलाफ था। आज़ादी की इस लड़ाई ने दुनिया में लिखित संविधान वाली पहली लोकतांत्रिक सरकार की नींव रखी और वो भी अमेरिका में। इसीलिए अमेरिका का जो स्वतंत्रता संग्राम है, अमेरिका की जो आज़ादी की लड़ाई है, वो दुनिया में काफ़ी महत्व रखती है, क्योंकि अंग्रेजों का शिकार सिर्फ भारत ही नहीं था, अमेरिका तक अंग्रेजों से परेशान हो चुका था। ब्रिटेन इनके लोगों को प्रतिनिधित्व नहीं देता था, लेकिन कर इतना ज़्यादा लगा देता था कि आम लोग परेशान हो चुके थे। इसलिए यहाँ के लोगों ने नारा दिया था कि नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, यानी प्रतिनिधित्व के बिना कोई कराधान नहीं। अगर आप हमें प्रतिनिधित्व दोगे, अगर हम हमारे लोगों को रिप्रेजेंट करेंगे, तभी हम टैक्स देंगे। ठीक इसी तरह अमेरिका के लोगों को ब्रिटेन ने स्वदेशी उद्योग विकसित नहीं करने दिए, जैसा कि अंग्रेजों ने भारत में किया था। इतना ही नहीं, इनके जहाज़ों को भी अंग्रेजों की परमिशन लेनी पड़ती थी। अगर कोई गैर ब्रिटिश जहाज इनके यहाँ आता था तो उस पर भारी आयात शुल्क लगा दिया जाता था, जिसके चलते इनके छोटे-छोटे उद्योग पनप नहीं सके। ब्रिटिश अधिकारी तस्करी रोकने के लिए हर किसी के घर में बिना अनुमति के घुस जाते थे और बहुत मामले में इनका मिसयूज भी हुआ, इनका दुरुपयोग भी हुआ। अंग्रेजों ने बिल ऑफ अटेंडर नाम से एक कड़ा कानून बनाया, जिसका यूज करके अंग्रेज किसी भी व्यक्ति को दागी घोषित कर सकते थे, उसे जेल में डाल सकते थे, उसको फांसी पर भी चढ़ा सकते थे, बिना किसी सुनवाई के उसकी सारी संपत्ति जब्त कर सकते थे। ऐसा करके अंग्रेजों ने अमेरिका में बहुत लूटपाट मचाई। लेकिन अंधेरा ढलता है और सूरज निकलता है, और इसी उजाले के लिए John Locke, Thomas Paine, Benjamin Franklin जैसे लोगों ने अमेरिका को एक नई दिशा दी, अमेरिका के लोगों के लिए अधिकारों की वकालत की और 4 जुलाई 1776 ये अमेरिका के लिए ऐतिहासिक क्षण था, क्योंकि इस दिन अमेरिका पूरी तरह स्वतंत्र हो गया। अमेरिका के इस स्वतंत्रता संघर्ष ने दुनिया को नए-नए मूल्य स्थापित करके दिए, जैसे कि संविधानवाद, यानी सरकार संविधान के हिसाब से चलेगी।
डेमोक्रेसी यानी राज्य की शक्ति जनता के पास होगी और इसका इस्तेमाल जनता के प्रतिनिधि जनता के बिहाफ पर करेंगे। और सबसे जरूरी बिल ऑफ राइट्स, जिसने लोगों के अधिकारों को मान्यता दी। आज जो हम भारत के संविधान में फंडामेंटल राइट की बात करते हैं, उसकी नींव अमेरिका के बिल ऑफ राइट ने ही रखी थी। और लास्ट है इक्वालिटी, मतलब अमेरिका में सब लोग बराबर होंगे, कोई राजा कोई महाराजा नहीं होगा जो लोगों पे शासन करे। देश की नज़र में सब कुछ बराबर होगा। सो आज के लिए इतना ही। Thank you.